Hello, good morning everyone, welcome to my YouTube channel. मैं शाय आज आपके लिए लेकर आई हूँ समोसों की recipe विद चाय के साथ। आप भी प्लीज़ इसे ट्राई करें। It's so tasty and delicious samosa recipe. ये मैंने किस तरीके से तैयार किया है, बिना स्किप किए आप मेरी फुल वीडियो को देखें। ये मैंने किस तरीके से तैयार किए हैं तो चलें मैं आपको एक्सप्लेन करती हूँ। सबसे पहले हम बॉयल पटैटो लेंगे। अच्छे तरीके के साथ हम पटैटो की स्किन को रिमूव करेंगे। देखें, आप भी इसी तरीके से पटैटो की स्किन को अच्छे तरीके से रिमूव करें। ये अच्छे तरीके से पटैटो की स्किन रिमूव हो गई है। मेरे पास ऑलरेडी तीन चार और पटैटोज़ थे जिन्हें मैंने पहले से रिमूव करके रखा था। ये देखें, ये सब रिमूव हैं। अब मैं इनका आपको पेस्ट बना के दिखाऊंगी। अच्छे तरीके से स्पून की मदद से आप इन्हें प्रेस करें। स्मॉल स्मॉल से आप इस पे कट्स लगाएं और ब्लॉक्स में इसे तैयार करें। ये देखें, अब इनका मैं बहुत अच्छे तरीके से पेस्ट बनाऊंगी। ये हमारा पेस्ट तैयार हो रहा है। जितने पटैटोज़ हमारे पास थे उनका पेस्ट तैयार हो गया। पटैटो पेस्ट हमारा अच्छे तरीके से तैयार हो गया है। इसके बीच में हम ऐड करेंगे रेड चिली। इसमें हम ऐड करेंगे कोरिएंडर लीव्स और साथ में हम ग्रीन चिली ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा स्मॉल स्मॉल पीसेस हैं जो ग्रीन चिली के हैं, तो प्लीज़ आप भी स्मॉल ही रखें क्योंकि स्मॉल पीस ज़्यादा tasty लगते हैं। बीच में मैंने सॉल्ट को ऐड किया है। आप हस्बे ज़रूरत जितना आपको ऐड करना है आप उतना ऐड करें। स्पून की मदद से आप अच्छे तरीके से इसे मिक्स करें ताकि आपका पटैटो पेस्ट जो है वो अच्छे तरीके से तैयार हो जाए। देखें, एक बात का ध्यान रखें व्यूअर्स, जितने हम कम मसाले बीच में ऐड करेंगे उतना पेस्ट हमारा अच्छा बनेगा। जितने हम मसाले ज़्यादा बीच में यूज़ करेंगे, चीज़ें ज़्यादा यूज़ करेंगे, हमारा पेस्ट अच्छा नहीं होगा। अब हम आपको samosa बनाना सिखाते हैं कि किस तरीके से samosa बनाना है। सबसे पहले हम पेस्ट का वन स्पून लेंगे और एक साइड पे रखेंगे ताकि हम कोन की शक्ल में अपने समोसे की पट्टी को यूज़ करेंगे। देखें, अब ये कोन बन गया है और फिर हम इसे इसी तरीके से फ़ोल्ड कर कर कोन की शेप में ही हम इसे तैयार करेंगे। अब ये samosa हमारा बिल्कुल तैयार है। हम गेहूं का आटा लेंगे ताकि हम समोसे को अच्छे तरीके से पैक कर सकें। ये मैंने गेहूं का आटा लिया है, इसमें मैंने वाटर ऐड करके इसका एक पेस्ट बनाया है और फिर समोसे को मैंने इसे पैक कर दिया है। ये देखिए, अच्छे तरीके से ये पैक हो गया है। मैंने कढ़ाई ली है और कढ़ाई में मैंने ऑयल डाल के रखा था जो स्लो हल्का हल्का सा गर्म था।
हीट दे रहा था। ज़्यादा तेज़ गरम आप ना यूज़ करें, इससे क्या होगा कि आपके समोसे जल जाएंगे। आपने बिल्कुल स्लो फ्लेम पर अपने समोसों को तैयार करना है। ये देखें, ये बहुत अच्छे तरीके से तैयार होंगे, बहुत स्लोली स्लोली होंगे। आप जब भी समोसे बनाएं तो आप फ्लेम अपना स्लो रखें। चीज़ हमेशा थोड़ी देर से बनेगी लेकिन अच्छी बनेगी। समोसों के साथ चाय का होना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने दूध पत्ती चाय बनाई है। मैंने पैन में दूध और मिल्क को ऐड किया है, साथ में मैंने टी के टू टेबलस्पून ऐड किए हैं, शुगर थ्री टेबलस्पून मैंने इसमें ऐड किए हैं और अच्छे तरीके से इसको बॉईल करने के लिए रख दिया है। अब ये अच्छे तरीके से बॉईल हो चुकी है। ये देखें, ये बहुत अच्छे तरीके से इसका कलर आ रहा है और ये बॉईल हो रही है। ये बहुत टेस्टी और स्ट्रॉन्ग चाय हमारी तैयार है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी लग रही है। हमने कप्स में डिश आउट कर दी है और साथ में जो हमने स्लो फ्लेम पर समोसे बनाए थे इसके साथ हमने दही की चटनी बनाकर साथ रखी है, तो इसके साथ बहुत अच्छी और टेस्टी लगती है। सो टेस्टी एंड डिलीशियस हमारे समोसे तैयार हैं। इसे टी के साथ इंजॉय करें। इसे इंजॉय कर सकते हैं इवनिंग स्नैक्स में और ये बहुत डिलीशियस और टेस्टी हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो आप लाइक और कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें और बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर प्रेस करें। आपकी तरफ से हमें गिफ्ट होता है कि आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं। मैं शायद।